Hello Foodies, मैं Saba Firoz Shaikh and welcome to Saba's kitchen. मैं बना रही हूँ सोया मेथी आलू की सब्जी। केवल methi ki sabji हम बनाएंगे तो वो कड़वा टेस्ट देती है, इसलिए मेथी के साथ सोया और आलू डालकर पकाने से मेथी का जो कड़वापन है वो बैलेंस हो जाता है। और इसे हम बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाएंगे, बिल्कुल ड्राई सब्जी होगी ये। इसमें प्याज टमाटर यूज़ नहीं करेंगे हम। और यकीन मानिए सिंपल तरीके से बनी हुई ये सब्जी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो फिर आइए बनाते हैं सोया मेथी आलू की सब्जी। सोया मेथी आलू की सब्जी बनाने के लिए ये मैंने सोया भाजी की तीन गड्डी ली है, जो कि वज़न में होगी ये तीन सौ ग्राम करीब। तो अब हम क्या करेंगे कि जो सोया भाजी में मोटे वाले डंठल है उसे हम इस तरह से कट कर देंगे, क्योंकि सोया भाजी में मोटे वाले डंठल पकने में गलते नहीं हैं। तो बेहतर है कि आप भी मोटे वाले डंठलों को कट कर दें। और मुंबई में तो ये ऐसी डोरी से बंधी हुई गड्डी के हिसाब से मिलती है। तो लीजिए मैं इस डोरी को भी कट कर देती हूँ। अगर हम जाड़े वाले डंठल को एक ही बार में कट कर दें तो सब्जी काटने में बड़ी आसानी हो जाती है। लेकिन इस सब्जी को काटने से पहले सोया को नल के पानी में इस तरह से गड्डी उठाकर खूब अच्छे से पहले पानी से धो लें। जैसे कि ये देखिए सोया भाजी को मैंने नल के नीचे पानी में खूब अच्छे से धो लिया। मतलब कि जितने भी मिट्टी या डस्ट वगैरह लगा होता है भाजी में वो बिल्कुल ही इसे साफ कर लेना है हमें। अब आपको लेना है किचन टॉवल या फिर कोई ऐसा कपड़ा जिस पर आप इस सोया को ड्राई होने के लिए रख सके आधे घंटे के लिए। और फिर आधे घंटे बाद जब सोया पूरी तरह से ड्राई हो जाए तब सोया भाजी को इस तरह से बारीक चॉप करके रख लें। अब जितनी हमने सोया बारीक काट कर रखी है उतनी ही सेम क्वांटिटी में मेथी भाजी ले लें। मेथी की सिर्फ पत्तियां तोड़कर पत्तियों को वॉश करके मेथी की पत्तियों को चॉप करके रख लें। और भाजी बिल्कुल हरी भरी फ्रेश हो इस बात का ध्यान रखें। अगर पत्तियां ज़रा भी पीले आपको दिखे इस तरह से, ये देखिए, तो उसे सब्जी पकाने में इस्तेमाल बिल्कुल ही ना करें। और ये मैंने लिए हैं आलू, और जैसे कि आप देख सकते हैं तीन मीडियम साइज़ के आलू को मैंने छीलकर आलू को मैंने मीडियम टुकड़ों में काट कर रखा है। साथ ही में ये मैंने छः सात लहसुन की कलियां चॉप कर ली और पाँच छः हरी मिर्चें इसे भी चॉप करके रख लें। और हरी मिर्चें जितना आप स्पाइसी खाना पसंद करते हो उतनी काट कर रखें, कम या ज़्यादा। और साथ ही में हमें चाहिए आधा छोटे चम्मच ज़ीरा और एक चौथाई छोटे चम्मच हींग। तो पहले आप इतनी तैयारी कर लें इस सब्जी को बनाने के लिए। इतने मसाले काफ़ी नहीं है क्योंकि आगे सब्जी पकाते समय हम और भी मसाले डालेंगे। सोया मेथी आलू की सब्जी बनाने के लिए कढ़ाई में सात आठ बड़े चम्मच तेल को हल्का सा गर्म कर लें। तेल जब हल्का सा गर्म हो जाए तब डालें दो इंच दालचीनी का टुकड़ा। दालचीनी से बहुत ही बढ़िया सा स्वीट सा फ्लेवर आता है, सो मैं ऐड कर रही हूँ। और फिर दालचीनी के साथ ही डाल दें ज़ीरा, हींग, लहसुन और हरी मिर्ची जिसे हमने चॉप करके रखा है। ज़ीरा, हींग, लहसुन और हरी मिर्चों को एक मिनट के लिए फ्राई कर लें धीमी आंच पर। और फिर लहसुन जैसे ही गोल्डन ब्राउन हो जाए तब आलू डालकर आलू को मिला लें। और आलू को हमें पकाना है लो मीडियम फ्लेम पर। आलू को बीच बीच में चम्मच से चलाते हुए कम से कम चार से पाँच मिनट के लिए पकाएं। मतलब कि हमारे आलू जो है पचास परसेंट करीब तक के पक जाने चाहिए। अब चार से पाँच मिनट करीब आलू को पकाने के बाद फ्लेम को पहले धीमा कर लें और फिर ऐड करें हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून नमक डालें। अब हल्दी और नमक डालने के बाद आलू को चम्मच से चला लें। नमक हम स्वाद अनुसार आखिर में और भी ऐड करेंगे, लेकिन फिलहाल अभी के लिए हाफ टी स्पून नमक डालें ताकि सब्जी पकने के बाद आलू खाने में आपको फीके ना लगे। ये आप देखिए हल्दी पाउडर की वजह से आलू पर कितना बढ़िया सा कलर आ गया। तो बस अब आलू को चम्मच से मिलाने के बाद कढ़ाई को ढककर आलू को धीमी आंच पर पकने के लिए रख दें कम से कम तीन मिनट के लिए।
और फिर तीन मिनट बाद आप देखेंगे कि आलू पर हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आने लगा है, मतलब कि आलू हमारे हल्के से सुनहरे हो चुके हैं। और इतने नहीं इतनी देर आलू पकने पर आलू हमारे कम से कम 80% करीब तक के पक चुके हैं। तो जब आपके आलू भी 80% तक के पक जाए तब डाल दें methi ki sabji. Methi ki sabji डालने के बाद फ्लेम को तेज़ कर दें और तेज़ आंच पर मेथी को आलू के साथ खूब अच्छे से मिला लें। करीब एक मिनट में ही methi ki sabji ये देखिए इस तरह से नरम पड़ जाती है। तो अब हमें क्या करना है कि methi ki sabji इस तरह से नरम होते ही हम इसमें ऐड कर लेंगे सोया भाजी और फिर सोया भाजी को भी मिला लेंगे आलू और मेथी के साथ। फ्लेम को मैंने तेज़ ही रखा है और तेज़ आंच पर ये देखिए सोया की भाजी भी एक मिनट में पूरी तरह से नरम पड़ चुकी है। जैसे कि आपने देखा मैंने दोनों ही सब्जी कढ़ाई भर कर डाली थी, पर दोनों ही सब्जी 2-3 मिनट तेज़ आंच पर पकाने पर कढ़ाई में सब्जी झुलस गई और नरम भी पड़ गई। तो आप फ्लेम को धीमा करके कढ़ाई को ढककर सोया मेथी आलू की सब्जी को हम पकाएंगे 4 से 5 मिनट के लिए धीमी आंच पर। लेकिन इस बीच हम सब्जी को एक बार चला भी लेंगे ताकि सब्जी कढ़ाई के तले पर लगने ना पाए। तो लीजिए 4 से 5 मिनट हो गए और 4-5 मिनट बाद आलू मैं आपको दिखा देती हूँ जो कि बढ़िया से पक चुके हैं। मतलब कि आलू इतनी देर पकने पर पूरी तरह से गल चुके हैं। ये देखिए कितनी आसानी से आलू में नाइफ इंसर्ट हो रहा है। तो जैसे कि आपने देखा मेरे आलू कम्प्लीटली गल चुके हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे ½ टीस्पून Garam Masala Powder और ½ टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। ध्यान रहे ऑलरेडी हरी मिर्ची भी हमने ऐड की है, तो लाल मिर्च पाउडर आप अपने खाने के हिसाब से ही डालकर मिला लें। और फिर फ्लेम को तेज़ करके सब्जी को 2 से 3 मिनट के लिए तेज़ आंच पर पकाएं लगातार चम्मच से चलाते हुए। और फिर 2-3 मिनट बाद सोया मेथी आलू की सब्जी का कलर आप देखें जो कि ग्रीन तो बिल्कुल ही नहीं रहा, क्योंकि सब्जी जब पूरी तरह से पक जाती है तो सब्जी का कलर कुछ इसी तरह का हो जाता है। तो मेरी ये सब्जी बढ़िया से पक चुकी है। अब फाइनली हम थोड़ा सा नमक ऐड कर लेंगे। नमक ध्यान रखें कि आलू पकाते समय भी हमने नमक डाला था, तो इसलिए सब्जी को पहले आप ज़रा सा चख लें और फिर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालकर मिला लें। और तेज़ आंच पर लास्ट 1 मिनट के लिए सब्जी को लगातार चम्मच से चलाते हुए पकाएं। और फिर 1 मिनट के बाद गैस फ्लेम को बंद करके इसे गर्मा गर्म सर्व करें। इस सोया मेथी आलू की सब्जी को आप दाल राइस के साथ सर्व करें या फिर प्लेन चपाती के साथ भी ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। और यकीन मानिए इस सब्जी में मेथी के कड़वेपन का टेस्ट आपको ज़रा भी नहीं आएगा, क्योंकि इसे हमने पकाया है सोया भाजी और आलू के साथ, जो कि वाकई में बहुत ही अमेजिंग कॉम्बिनेशन है। तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें और मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बगल में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए, जिससे कि आपको मेरे आने वाले हर नई वीडियोस की जानकारी नोटिफिकेशन द्वारा मिलती रहेंगी। So thank you so much for watching my video. मिलते हैं अगले वीडियो पर एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.